Hello student, welcome to our channel Mohsin Explain GSEB Made Easy. Now in this question we are going to Distinguish Between दो अलग-अलग चीज़ों के बीच में फ़र्क को समझने वाले हैं। So the question is we have to distinguish between parliamentary democracy and presidential democracy. हम पार्लियामेंट Democracy और प्रेसिडेंशियल Democracy के बीच में हम फ़र्क जानेंगे। So number one, the parliament democracy. The parliament form of government is based on the principle of fusion of legislative and executive organ of the government. जो पार्लियामेंट्री सरकार होती है वो लेजिस्लेटिव जो एमएलएस होते हैं और जो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं जो सरकार चलाते हैं उनके प्रिंसिपल पे बनती है। अब इसी के आगे अगर देखा जाए presidential government, presidential form of government is based on the principle of separation of power, check and balances. अब जो प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट होती है, जो राष्ट्रपति होता है, वो सेपरेशन अलग-अलग पावरों के सिद्धांत पे, चेक और बैलेंसेस के बेस पे बनती है। उनके पावर, उनके, अ, जो वोटर्स हैं डायरेक्टली उन पे बनती है। Now number two, parliamentary democracy. A distinction is made between the nominal executive, the president of India, and the real executive, the prime minister. अब यहाँ पे एक फ़र्क लाया जाता है। फ़र्क किस बेस पे? अ, यहाँ पे जो नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होते हैं, जो हमारे कह सकते हैं, अ, जो हमारे काउंसिल्स ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं उस पे, और जो हमारे राष्ट्रपति होते हैं देश पे उस पे, और रियल एग्जीक्यूटिव जो नॉमिनल एग्जीक्यूटिव जिनको चुन कर लाते हैं वो हमारे रियल एग्जीक्यूटिव होते हैं, जिनको हम, अ, प्रधानमंत्री कहते हैं, यानी, अ, प्राइम मिनिस्टर। अब प्रेसिडेंशियल पे अगर देखा जाए, there is no distinction is made between the nominal and the real executive. यहाँ पे किसी को भी चुनकर नहीं बनाते हैं। The president of USA is the head of the state as well as the head, uh, the executive. अब यहाँ पे जो राष्ट्रपति होता है वो सर्वोच्च अधिकारी होता है राज्य में, और उनके जितने भी जो एग्जीक्यूटिव हैं दूसरे जो चुनकर आए हैं वो। The leader of the majority party in the Lok Sabha is appointed as the prime minister by the president. अब लोकसभा में जो भी पार्टी है चुनकर आती है, जीत कर आती है, आ, उसमें से एक प्राइम मिनिस्टर को चुना जाता है जो प्रेसिडेंट चुनता है। Now the people of the USA directly elect their president. यहाँ पे जो लोग हैं कंट्री के वो डायरेक्ट अपने राष्ट्रपति को चुनते हैं। The prime minister and the other minister are the member of the parliament. यहाँ पे जो, अ, प्रधानमंत्री और जो उनके जो प्र-, उनके जो नेता होते हैं, जिनको हम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहते हैं, वो पार्लियामेंट के सदस्य होते हैं लोकसभा के। Neither the president nor the member of the cabinet are the member of American Congress. यहाँ पे जो राष्ट्रपति है और जो उनके जो मेंबर होते हैं वो कहीं पर से भी कैबिनेट और अमेरिकन कांग्रेस को बिलोंग नहीं करते हैं। The Council of Minister is collectively responsible to the Parliament and cannot be removed by the Lok Sabha by the vote of non-confidence. अब यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं, ठीक है, जो पार्लियामेंट पे हैं, उनको हटाया जा सकता है।
कैसे? वोट ऑफ नॉन कॉन्फिडेंस, जो प्रधानमंत्री के नीचे जो काम करने वाली टीम होती है। नाउ अब प्रेसिडेंशियल में देखा जाए, the president is not answerable to the American Congress. अब यहाँ पे जो राष्ट्रपति होता है वो किसी भी तरीके से जवाबदेह अमेरिकन कांग्रेस को नहीं होता है। He can be removed only by the impeachment. यहाँ पे राष्ट्रपति को सिर्फ इम्पीचमेंट के द्वारा ही हटाया जा सकता है। अब इम्पीचमेंट प्रोसेस क्या है? एक्चुअली एक संविधान में एक लॉ है जिसके तहत कोई भी अगर लीडर अपना काम नहीं करता है, अपने पावर का गलत इस्तेमाल करता है, तो उसके ज़रिए एक इम्पीचमेंट का प्रोसेस है। वोट ऑफ, ये भी एक नॉन कॉन्फिडेंस होता है, पर लेकिन इसको हम लोग इम्पीचमेंट कहते हैं। इसमें थोड़ा सा प्रोसीजर अलग होता है, इसके द्वारा प्रेसिडेंट को हटाया जा सकता है। So this question ends over here. If you have any doubt, any question, so please आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.